कुछ लोग यह मानते हैं कि वर्ण, जो कि क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य और शूद्र हैं, यह जन्म के साथ ही मिल जाते हैं और पूरे जीवन बदलते नहीं हैं। कुछ लोग इन्हीं को जाति भी बोलते हैं, ब्राह्मण जाति, क्षत्रिय जाति, वैश्य जाति, शूद्र जाति। तो ये जो चार चीजें हैं, इन्हें आप वर्ण बोलिए या जाति, जो लोग यह मानते हैं कि जन्म से उन्हें ये मिल गई हैं और इन्हें नहीं बदला जा सकता था, ऐसी भारत की प्राचीन परंपरा रही है, उनको आईना दिखाते कुछ तथ्य मैं आपके सामने अभी रखूंगा। और ऐसे भी लोग हैं जो यह दावा करते हैं या sanatan संस्कृति के लिए यह दुष्प्रचार करते हैं कि भारत में लोगों को जन्म के आधार पर ही बांटकर देखा जाता था और जिसका जन्म जिस जाति या वर्ण में हो गया उसे उसी के अनुरूप काम करने के लिए बाध्य कर दिया जाता था। वो अपना वर्ण या जाति बदल नहीं पाता था, अपना कर्म या पेशा नहीं बदल पाता था। तो आइए ऐसे लोगों को गलत साबित करते कुछ प्रमाण प्राचीन भारत के कुछ ग्रंथों से, कुछ मान्यताओं से आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं उन लोगों के उदाहरण जो कि शूद्र अथवा चांडाल से ब्राह्मण बन गए। सबसे पहले हम देखते हैं ऐतरेय ब्राह्मण में आए प्रसंग से। इस प्रसंग के अनुसार ऋषि ऐलुष कवश भी अब ब्राह्मण थे, दासी के पुत्र थे। ऐतरेय ब्राह्मण में इनके प्रति दासी पुत्र जैसे संबोधन हमको प्राप्त होते हैं। इसकी कथा है कि अपमानित होने के बाद उन्होंने अध्ययन किया और बाद में वे महान ब्राह्मण बने। इनके द्वारा अर्थ दर्शन किए गए सूक्त आज भी ऋग्वेद के दशम मंडल में हमको मिल जाते हैं, जिन पर ऋषि के रूप में इनका नाम अंकित है। अगला प्रमाण हम देखते हैं छांदोग्य उपनिषद से। इसमें हमें सत्यकाम जाबाल की कथा मिलती है और सत्यकाम जाबाल भी दासी के अथवा गणिका के अथवा वैश्या के पुत्र थे। उनकी माता जाबाला को यही पता नहीं था कि वो उन्हें किस पुरुष से प्राप्त हुए थे, किंतु गौतम ऋषि ने उनकी सत्यवादिता को देखकर उन्हें अपना शिष्य बनाया और वे बाद में विद्वान ब्राह्मण भी बने। अगला प्रमाण हम देखते हैं मातंग मुनि का। मातंग मुनि बहुत महान ऋषि, महान ब्राह्मण माने गए हैं। रामायण में इनका वर्णन आता है। महाभारत के अनुशासन पर्व में मातंग मुनि के लिए चांडाल योनो लिखा है, किंतु हम जानते हैं कि चांडाल योनि में जन्म लेने के बाद भी वे बाद में महान ब्राह्मण, महान सिद्ध तपस्वी बने और सब में पूज्य हुए।
अगला उदाहरण हम लेते हैं विदुर जी का। महाभारत में आप देखेंगे विदुर जी दासी के पुत्र थे, किंतु अपने गुणों से वे महान विद्वान हुए और हस्तिनापुर साम्राज्य के मंत्री का पद भी सुशोभित किया। इसी प्रकार आप देखेंगे तो वेद व्यास भी मल्लाह कन्या के पुत्र थे। पिता कौन थे इसके बारे में स्पष्टता नहीं है। बाद में कुछ लोगों ने उन्हें पाराशर जी के पुत्र के रूप में प्रचारित भी किया, किंतु यह बात एकदम स्पष्ट है कि वे मल्लाह कन्या के पुत्र थे, शूद्र थे, और हम सब जानते हैं कि वे बाद में बहुत महान ब्राह्मण बने। इसी प्रकार हम आगे देखें तो सूत जी, जो कि वेद व्यास जी के शिष्य थे, इन्हें लोमहर्षण अथवा रोमहर्षण के नाम से भी जाना जाता है। यह सूत पुत्र थे, किंतु ब्राह्मण हुए और व्यास पद को प्राप्त किया। माना जाता है कि इन्होंने नैमिषारण्य में हजारों ऋषियों को पुराण कथाएं सुनाई थीं। आगे और अगर हम देखें तो वज्र सूचिका उपनिषद से पता चलता है कि ऋषि श्रृंगी, ऋषि कौशिक, ऋषि जाम्बूक, ऋषि वाल्मीकि, ऋषि व्यास, ऋषि गौतम, ऋषि वशिष्ठ, ऋषि अगस्त्य जैसे महान ऋषि जन्म से ब्राह्मण नहीं थे। यानी ब्राह्मण माता पिता से इनका जन्म नहीं हुआ था, फिर भी बाद में यह लोग महान ब्राह्मण बन गए। और अगर देखेंगे तो कुछ विद्वानों के अनुसार ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ रचने वाले ऋषि महिदास ऐतरेय भी शूद्र माता के पुत्र थे, जो कि बाद में ब्राह्मण हो गए। तो इन जैसे प्रमाणों से ही यह स्पष्ट सिद्ध हो जाता है कि जिन जातियों या वर्ण को लोग आज हीन मानते हैं, प्राचीन काल में उनमें जन्मा हुआ व्यक्ति भी महान ब्राह्मण बन जाता था। और एक दो प्रमाण नहीं है, अनेकों प्रमाण हैं और बहुत ऊंचे पद पर पहुंचे हुए ब्राह्मण भी लोग बने थे।
वीडियो पसंद आने पर कृपया लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।